मेरी जिन्दगी सवारी मुझे को गले लगाके बैठा दिया फलक पे मुझे खाक से उठाके स्कुल ये एक एसा वर्ड है जिसे हम बच्वन में सुनकर डरा करते थे लेकिन जब आज इसी वर्ड को हम सुनते हैं तो हमारी आखों में आसु आ जाते हैं क्योंकि सभी ने वाँ पर अपने अपने मॉमेंट्स क्रिएट की होते हैं आएए देखते हैं इस वीडियो में वही मॉमेंट्स स्कुल जी हाँ जहाँ जहाँ पर हम सब पहली बार गए थे अपने घरवालों को छोड़के दोस्ती करना जहाँ पर सीखा था कुछ नया सरिष्टा जोड़के जहाँ पर सभी रोते वे आये थे और रोता था हमारा आखरी दिन क्योंकि आज भी याद आते हैं वो खटे मिठे स्कुल के दिल जब सुबह देर से उठते तो वेन खर के सामने खड़ी होती थी और बार बार होन बजाती फिर पापा हमें डागते स्कुल के टीचर्स के हम नए नए नाम बनाते हर रोज मॉर्निंग में टीचर को गुड मॉर्निंग टीचर का एक लंबा सा गीत गा कर सुनाते टीचर जब भी पीछे मुड़ते तो हम छिपके से टिफिन खाते थे दोस्तों और जूनियर्स का टिफिन उनसे पहले हम ही खतम कर जाते थे वो ब्लैक लिस्ट का टेग लगा के हम बैक बेंचर्स केलाते थे पैन फाइट से लेकर कितने ही गेम्स हम पीछे बेट कर खेला करते थे कभी चौक डस्टर वाला क्रिकेट तो कभी बुक क्रिकेट खेलना फिर चौक के छोटी छोटी चुक्रे करके एक दूसरे पर फेकना वो पैंसिल से पैन में कनवर्ट होने वाली फीलिंग वो हाउस सेलेक्शन तो हमारी क्रिकेट टीम की पहली इनिग वो केंटीन के समोच से तो बंकिंग पोईट की बाते हैं हम सबका फिर साथ मिलके वो संडे की मुलाकाते वो वाश्रूम में सबका साथ जाना और आधा लेक्चर वहीं बिताना वो छोटी सी लड़ाईयों पर स्कुल के भार मिल ये कहकर एक दूसरे को हड़काना वो बच्पन का यार, स्कुल वाला प्यार उससे मिलने के लिए रहना हरदम तयार वो लाइफ का पहला क्रश हर वक्द बस उसे देखने का रश कभी टीचर, कभी सीनियर तो कभी क्लास वाली थी बस वो दीवाली पर पठाकों से हम कितना बवाल मचाते थे कभी क्लास रूम में फोड़ते तो कभी टीचर को चोकाते थे वो स्कुल के प्रोजेक्ट्स तो कम्प्यूटर लैब की बाते कोई एक पानी पीने को जाता तो उसको अपनी बोटल भी पकड़ाते वो कॉपी का कवर, तो स्टाफ रूम में जाने का डर कुछ होते थे अच्छे वाले सर तो कुछ घडूस टीचर दोस्तों के साथ हर दिन स्कुल आना जाना कभी कभी घर देर से पोचने पर मा की डाट खाना एक्जाम होल में दोस्तों के साहरे जाना कभी आगे वाले से पूछना तो कभी पीछे वाले को दिखाना वो अपनी code language बनाके एक दूसरे को इशारों में आंसर बताना जब आगे वाले धोका देता था और पीछे वाला मेरे भरों से होता था तब फर्रही तो काम आते थे देर रात तक जग कर जग हम बनाते थे जब एनवर फंक्शन आता था पुरा स्कूल जैसे जग मगा उठता था हम सब भी सरसर्च का जाते थे और कितना मज़ा उड़ाते थे वो उससे बात करने के लिए दोस्त को चड़ाना तू जा बात कर उससे मैं हूँ यहां यह कहकर उसके हिम्मत बढ़ाना और दूसरे ही पल वहाँ से भाग जाना बर्डे पर सबको एक-एक और अपने बेस्प्रेंट को दो चोकलेट्स देना वो कागस के जहाज वो लाइब्रेरी की मुलाकाते और कभी ग्रूप फोटों में दोस्त को गुदगुदा के हसाते वो 15 ओगस के लड़ू तो लेक्चर के बीच में की हुई बाते वो होली को होली के पहले खेल के आना वो दोस्तों के वादे तो फ्रेंड्शिप डे पर आइस्क्रीम पॉइंट वाला ठिकाना चोटी पे जब घर को लोटते तो स्कूल बस की दुनिया पाते और टीचर के उतरते ही कितना धमाल मचाते दिन, महीने, साल ये सब कब बीच गए समझ ही नहीं आया हमारे फेरविल ने आके हम सब को स्कूल की नहीं से जगाया और आज जैसा कि आप सभी जानते हैं फेरविल पार्टी में सभी बंठन कराए हैं लड़के नए-नए हेरकर्स तो बालों में जैल लगाकर आया हैं और बात करें लड़कियों की तो वो अपने बालों को स्टेट करके नए-नए ड्रेस पेन कराई हैं बस अब यही है कह나 बस अब यही है कहना कि तुम अपनी जिन्दीगी में मुस्कुराते रहنا और मिलते रहेंगे यारो हमें भूल न जाना हो सकता है तुम्हें आज ये सब बाते इतनी खास न लगे लेकिन आने वाले दिनों में आने वाले टाइम में इन सभी यादों का बस इतना सा असर होगा कि कभी-कभी तुम सब बिना बात मुस्कराओगे यारा तेरी यारी को मैने तो खुदा माला याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाला तेरे जैसा यार कहा कहा ऐसा याराना याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाला तेरा मेरा अफसाला याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाला याद करेगी दूंच करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाला याद करेगी याद करेगी दूंच